नमस्ते साथियों, शिक्षकों या कर्मचारियों को समय समय पर अनिवार्य रूप से अवकाश की आवश्यकता होती है और हम अवकाश हेतु आवेदन प्रस्तुत करते हैं। तो साथियों, इस वीडियो में हम जानेंगे शिक्षकों या कर्मचारियों को किस प्रारूप में अवकाश हेतु आवेदन प्रेषित करना चाहिए। जानते हैं, जैसा कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं अवकाश के लिए आवेदन पत्र का प्रारूप, और इस प्रारूप में जितने भी बिंदु दिए गए हैं उन बिंदुओं में क्या-क्या दिया गया है और उनमें कौन सी जानकारी किस तरह से भरनी चाहिए जानते हैं। साथियों, सबसे महत्वपूर्ण बात, आगे बिंदु जितने भी दिए गए हैं उन बिंदुओं में से बिंदु क्रमांक एक से ग्यारह तक प्रार्थी अर्थात आवेदक को स्वयं ही भरना चाहिए, चाहे वह राजपत्रित हो या अराजपत्रित। और बिंदु क्रमांक बारह की बात करें तो संबंधित हो तभी भरना चाहिए। तो आइए प्रारंभ करते हैं और क्रमशः एक एक बिंदु पर फोकस करते हुए जानते हैं कि कौन सी जानकारी किस तरह से भरनी चाहिए। यहाँ पर देखिएगा बिंदु क्रमांक एक, प्रार्थी का नाम, नेम ऑफ एप्लीकेंट, अर्थात जो अवकाश हेतु आवेदन प्रस्तुत कर रहा है उसका नाम यहाँ पर आ जाएगा, ठीक है। और यहाँ देखिएगा बिंदु क्रमांक दो, लागू होने वाली छुट्टी नियमावली, लीव ऑफ रूल्स एप्लीकेबल, अर्थात छुट्टी के लिए जो भी नियमावली लागू होती हो उस नियमावली को यहाँ पर अंकित करना चाहिए, ठीक है। यदि आकस्मिक अवकाश चाहिए तो आकस्मिक अवकाश हम लिख सकते हैं। इसके अलावा जो भी अवकाश, जितने भी नियम बने हैं अवकाश से संबंधित, उस नियमावली से संबंधित जानकारी यहाँ पर अंकित कर देनी चाहिए। बिंदु क्रमांक तीन देखिएगा, आवेदक का पद, पोस्ट हेल्ड, अर्थात जो कर्मचारी या शिक्षक आवेदन प्रेषित कर रहा है उसका क्या पद है, ठीक है, अपने पद को यहाँ पर अंकित करेंगे। बिंदु क्रमांक चार, विभाग, कार्यालय और अनुभाग का नाम। इस बिंदु में कर्मचारी जिस भी विभाग में कार्य कर रहा है, जैसे शिक्षक है तो शिक्षा विभाग आ जाएगा। इसके अलावा अन्य कर्मचारी है जिस भी विभाग में काम कर रहे हो तो उस विभाग का नाम आ जाएगा। और साथ ही फिर जो अनुभाग अलग, देखो एक विभाग के अलग अलग भाग भी होते हैं तो वो अपने अनुभाग या शाखा का नाम यहाँ पर अंकित कर सकता है, ठीक है, डिपार्टमेंट, ऑफिस एंड सेक्शन। आगे देखिएगा बिंदु क्रमांक पाँच, वेतन अर्थात पे, कर्मचारी को जो वेतन मिल रहा हो वो वेतन संवर्ग यहाँ पर अंकित करना चाहिए, ठीक है। और बिंदु क्रमांक छः, वर्तमान पद पर मिलने वाला मकान किराया भत्ता या क्षतिपूर्ति भत्ता, house rent allowance, conveyance allowance, other compensatory allowance drawn on the present post, ठीक है। अर्थात जो पद है वर्तमान में कर्मचारी का, उस पर जो भी मकान किराया भत्ता मिल रहा हो या क्षतिपूर्ति भत्ता हो, उसकी जानकारी यहाँ पर हमको अंकित करना चाहिए। बिंदु क्रमांक सात में देखिएगा, मांगी गई छुट्टी का प्रकार, उसकी अवधि और उसके शुरू होने की तारीख यहाँ पर हमको अंकित करना चाहिए। Nature and period of leave applied for the date from which required.
यहाँ पर जिस प्रकार की छुट्टी आपको चाहिए, चाहे आप आकस्मिक अवकाश ले रहे हो तो आकस्मिक अवकाश लिखिएगा, अर्जित अवकाश ले रहे हो तो अर्जित अवकाश लिखिएगा, चिकित्सा अवकाश ले रहे हैं तो चिकित्सा अवकाश, ठीक है, अध्ययन अवकाश, और जिस प्रकार का भी अवकाश आप ले रहे हैं उस अवकाश का प्रकार यहाँ पर आपको अंकित करना चाहिए। साथ ही जितनी अवधि के लिए अवकाश आपको चाहिए, दो दिन, चार दिन, जितने भी अवधि के लिए अवकाश चाहिए अवधि, और साथ में जो अवकाश शुरू होने की तारीख है उसको यहाँ पर अंकित कर लेना चाहिए। बिंदु क्रमांक आठ देखिएगा, रविवार और छुट्टी के दिन यदि कोई हो जिन्हें छुट्टी के पहले या बाद में जोड़ना चाहते हैं तो उसका विवरण यहाँ पर अंकित कर देना चाहिए। Sunday and holiday if any propose to be prefixed और सफिक्स्ड टू लीव, ठीक है, तो उनको यहाँ पर हम जोड़ सकते हैं। कहने का असर यह है कि रविवार और छुट्टी के दिन यदि कोई हो जिन्हें छुट्टी के पहले या बाद में जोड़ना चाहते हैं तो उसका विवरण यहाँ पर हम अंकित कर सकते हैं। बिंदु क्रमांक नौ, छुट्टी का कारण, ground on which leave is applied for, छुट्टी किस कारण से आप ले रहे हैं उसका स्पष्ट कारण दर्शाना चाहिए। यदि आकस्मिक अवकाश ले रहे हैं तो आवश्यक कारण दर्शा सकते हैं, अर्जित अवकाश ले रहे हैं या कहीं यात्रा पर जा रहे हैं तो उसे संबंधित जानकारी दर्शा सकते हैं, चिकित्सा अवकाश ले रहे हैं तो बीमारी का कारण दर्शा सकते हैं। तो जो भी कारण है छुट्टी लेने का उस कारण को यहाँ पर अंकित करना चाहिए, दर्शा देना चाहिए। बिंदु क्रमांक दस, पिछली छुट्टी से लौटने की तारीख और उस छुट्टी की किस्म तथा अवधि, date of return from the last leave and the nature and period of the leave. पिछली बार जब छुट्टी हमने लिया है तो छुट्टी से लौटने की तारीख अंकित करें और उस छुट्टी का प्रकार और उसकी क्या अवधि थी उसके बारे में यहाँ पर जानकारी अवश्य अंकित कर दें, ठीक है, ताकि छुट्टी स्वीकृतकर्ता को स्पष्ट रूप से ज्ञात हो कि कर्मचारी पूर्व में कब छुट्टी पर गया हुआ था, ठीक है। बिंदु क्रमांक ग्यारह देखिएगा, यदि अवकाश स्वीकृत हुआ तो उक्त अवधि का पता। साथियों यह अंतिम बिंदु है, लीव एड्रेस इफ ग्रांटेड. यदि कर्मचारी की छुट्टी स्वीकृत हो जाती है ऐसी स्थिति में कर्मचारी कहाँ पर रहेगा, ठीक है, यानी छुट्टी कहाँ पर उसकी व्यतीत होगी उसका पता यहाँ पर देना चाहिए, ठीक है। तो साथियों इस तरह से हम देखते हैं बिंदु क्रमांक एक से ग्यारह तक कर्मचारियों को सारी जानकारी अंकित करना चाहिए। बारहवां बिंदु, मेरा विचार आगामी छुट्टी में, यहाँ पर ब्लैंक दिया हुआ है कि खंड वर्षों के छुट्टी यात्रा की रियायत लेने नहीं लेने का है। तो ये जो है यदि संबंधित व्यक्ति है इससे संबंधित तो उसी को ये भरना चाहिए, अन्यथा इसको हम ब्लैंक छोड़ सकते हैं।
आगे देखिएगा, जब पूरा लिख के हो जाए तो प्रार्थी के हस्ताक्षर दिनांक सहित यहाँ पर होंगे, ठीक है। और आगे देखिएगा बिंदु क्रमांक तेरह, नियंत्रक अधिकारी की टिप्पणी यानी सिफारिश, ठीक है, रिमार्क्स और recommendation of the superintending officer, ठीक है। तो यहाँ पर जो नियंत्रक अधिकारी है उनकी टिप्पणी या सिफारिश यानी कि मिला के उनका अनुमोदन यहाँ पर अंकित होगा, ये हमको नहीं करना, ये अधिकारी द्वारा किया जाएगा। बिंदु क्रमांक चौदह, स्वीकृति देने वाले अधिकारी के आदेश यानी जो भी मतलब उन्होंने टिप्पणी लिखेंगे तो उससे संबंधित जानकारी यहाँ पर अंकित की जाएगी, ठीक है। फिर हस्ताक्षर दिनांक सहित एवं पद का नाम, signature with date and designation. और अंत में यहाँ पर देखिएगा महत्वपूर्ण बिंदु, यदि प्रार्थी को कोई क्षतिपूर्ति भत्ता मिलता हो तो मंजूरी देने वाले अधिकारी को यह लिखना चाहिए कि छुट्टी पूरी होने पर प्रार्थी के उसी पद पर या किसी ऐसे पद लौटाने की आशा है या नहीं जहां इस प्रकार का भत्ता मिलता हो। तो ये जानकारी साथियों जो स्वीकृतकर्ता अधिकारी उनके लिए है, ये जो शिक्षक या कर्मचारी के लिए नहीं है। तो देखिएगा इस तरह हम देखते हैं तो बिंदु क्रमांक एक से लेकर के ग्यारह तक की जानकारी कर्मचारी को भरना चाहिए। आइए पुनः हम प्रारूप को देखते हैं। तो साथियों, जैसा कि आप अवकाश के लिए आवेदन पत्र का पूरा प्रारूप देख पा रहे हैं, है ना, यहाँ दो प्रति में है। तो इस तरह के प्रारूप में हमको आवेदन प्रस्तुत करना चाहिए। साथियों, यदि आप इस प्रारूप को डाउनलोड करना चाहते हैं तो आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जा कर के दी गई लिंक पर क्लिक करके आप इसे डाउनलोड भी कर सकते हैं। आशा करता हूँ जानकारी उपयोगी और महत्वपूर्ण लगी होगी। मिलेंगे अगले कालखंड में, तब तक के लिए जय हिंद।